C.I.E.T. and C.E.R.T. द्वरप्रस्तुत है कक्षा 3 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का चौधुमा पाठ कहां से आया, किसने पकाया? यहां पर चित्र के द्वारा वेणू का परिवार और रानी का परिवार दिखाया गिया है. इसमें वेणू की पत्नी बच्चे को नहला रही है और वेणू जाडू लगा रहा है. दूसरे चित्र में वेणू उसकी पत्नी और उसकी बच्ची तीनों साथ साथ मिलकर खाना खा रहे हैं. तीसरे चित्र में वेणू की बेटी साइकल चला रही है और वेणू और उसकी पतनी साथ साथ बैठकर अख़बार पढ़ रहे हैं अब देखते हैं रानी का परिवार रानी की मम्मी खाना पका रही है उसके बाद रानी खाना परस रही है और रानी के पापा और रानी का भाई दोनों खाना खा रही है तीसरे चित्र में रानी अपनी मम्मी के साथ पानी भर कर ला रही है और रानी के पापा अखबार पढ़ रही है अब बताओ दोनों परिवारों में कौन किस तरह के काम कर रहा है क्या तुम्हारा परिवार इन दोनों में से किसी एक परिवार जैसा है यदि हाँ तो किस के जैसा तुम्हारा परिवार उस परिवार से कैसे मिलता है और यदि नहीं मिलता, तो अपने परिवार के बारे में बताओ क्या तुम्हारे घर में सब एक साथ खाना खाते हैं? यदि नहीं, तो क्यों? सबसे आखिर में खाना कौन खाता है? खाना बनाने में कौन मदद नहीं करता? और क्यों? अब एक तालिका बनाओ यहां कुछ काम बताए गए हैं तुम्हारे घर में और तुम्हारे एक दोस्त के घर में इन कामों को कौन करता है पता लगाओ और लिखो कुछ काम तालिका में और जोड सकते हो जैसे काम खाना बनाना तुम्हारे घर में कौन करता है और तुम्हारे दोस्त के घर में कौन करता है इसी तरह से काम है बाजार से समान खरीदना, जाड़ू लगाना, बरतन साफ करना, पानी भरना इनमें तुम अपनी मर्जी से और काम भी जोड सकते हो अब ये बताओ घर में ज्यादा काम कौन करता है तुम्हारे घर में और तुम्हारे दोस्त के घर में जो खाया कहां से आया यहां कुछ खाने पीने की चीजों के नाम बताए गए है जो चीजें हम पेड़ पौधों से लेते हैं उन पर हरे रंग का निशान लगाओ जो चीजें हमें जानवरों से मिलती हैं उन पर लाल रंग का निशान लगाओ रिक्तिस्थान में कुछ नाम भी जोड़ो चीजों के नाम हैं शहद, हल्दी, मचली, रिक्तिस्थान मक्का, दूद, नेबू, रिक्तिस्थान पालक, आलू, अजवाइन, रिक्तिस्थान अंडा, मास, केला, रिक्तिस्थान टमाटर, प्याज, रिक्तिस्थान, रिक्तिस्थान जब तुम बीमार होते हो, तो क्या पेड़ पौधूं से मिलने वाली चीजों को दवाई के रूप में लेते हो? कब और कौन-कौन सी चीजे लेते हो? बताओ, जैसे चोट लगने पर, या पेट दर्ध होने पर, खांसी के लिए, दात दर्ध होने पर यहां चार टोकरी दी गई हैं, एक है फूल की टोकरी, एक पत्ते की टोकरी, एक है फल की टोकरी, और एक है पौधे का कोई और हिस्सा यहाँ पर कुछ चीजों के नाम भी दिये गए हैं चीजों का सही टोकरी से मिलान करो जैसे कचनार के फूल यह आएगा फूलों की टोकरी में और चीजे हैं अदरक, आम, आमला, चने, कठल, पालक, कमल ककडी सैंजन की फली, कड़ी पत्ता, मूली, गाजर, सरसों, आलू, केला कहां से आया, किसने पकाया अभी आप सुन रहे थे कक्चा 3 की पाठे फुस्तक हमारे आसपास का ये पाठ प्रस्तुती, C-I-E-T, N-C-E-R-T, नई दिल्ली, भारत